Hello guys, welcome to another video of stock market. Friend, Zydus Wellness की ओर से जून क्वार्टर के फिनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पे स्टैंडर्ड ऑन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं जो कि हम लोग कवर करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे देखते हैं इसके रिजल्ट्स को, जो कि पहले हम लोग कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स कवर करेंगे। और मिलियंस में नंबर दिए गए हैं। इनकम है 704.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 713.7 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 698 करोड़ का इनकम था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में गिरावट है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 596.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 580 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 558 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस इंक्रीज किया है, जबकि इनकम उतना ज़्यादा नहीं हुआ था। लेकिन ईयर ऑन ईयर में भी देखिएगा तो एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज किया है, जिसके कारण प्रॉफिट में गिरावट आई। और इस बार बहुत एक्सेप्शनल आइटम्स में कंपनी को 114 करोड़ का खर्च हुआ है। और ये कहाँ खर्च हुआ है इसमें मैं आपको आगे बताऊंगा इस वीडियो के एंड में। देखिए यहाँ पे इसके बाद इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकल के आया 93 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 126 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 137 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट कंपनी का निकल के आया है इस बार का 110 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 145 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 137 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में डाउन देखने को मिला है। ईपीएस कंपनी का इस बार निकल के आया 19.58 रुपीज़ का, quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिल रही है। तो गाइज यहाँ पे जो रिजल्ट निकल के आया है कंसोलिडेटेड बेसिस पर बहुत ही वीक रिजल्ट कंपनी पेश किया। अगर हम इसके स्टैंडर्ड बेसिस पर रिजल्ट्स को एनालिसिस करें, इनकम है 64 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 62 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 65 करोड़ का इनकम था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो ग्रोथ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 53.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 51.9 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 57 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर की एक्सपेंसेस इंक्रीज है, जबकि इनकम में डाउन है, इनकम उतना ज़्यादा नहीं कर पाई इंक्रीज, लेकिन ईयर ऑन ईयर में भी एक्सपेंसेस डाउन है। लेकिन यहाँ पे एक्सपेंसेस डाउन जो हुआ ईयर ऑन ईयर में, इसके कारण प्रॉफिट में थोड़ा सा रिकवर हुआ है, जो कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 10.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 10.5 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 8 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में अराउंड 10 लैक्स के आसपास डाउन है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है 8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 28 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 8 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत बड़ी फॉल है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज। देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल होने का सबसे बड़ा रीजन है कंपनी का टैक्स, जो कि पिछले क्वार्टर में 18.2 करोड़ का टैक्स ऐड किया गया था, लेकिन इस बार 2.2 करोड़ का टैक्स चार्ज किया गया और इसी कारण से कंपनी का प्रॉफिट बहुत ज़्यादा फॉल हुआ है। ईपीएस 1.29 रुपीज़ का है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत बड़ी गिरावट है, ईयर ऑन ईयर में भी गिरावट वो इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट उतना कुछ खास देखने को नहीं मिला है, एवरेज रिजल्ट कंपनी पेश किया। अब बात करते हैं कि एक्सेप्शनल आइटम्स में इसको कंपनी को कहाँ खर्च हुआ। देखिए पॉइंट नंबर 4 यही बताया है, as a part of manufacturing and supply chain network optimization and to make manufacturing operations leaner and agile of to the consumer needs, the group had conducted a strategic review of its manufacturing footprint. In the in same in view of the same, the board of directors of Zydus Wellness Product Limited होली जो कि सब्सिडरी है zydus wellness का, वेलनेस का ही 17 जून 2022 को एक रिजोल्यूशन जो है सो पास किया था, जिससे सीतारगंज मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी जो है उसके सीज के लिए एक रिजोल्यूशन पास किया था। और इसी में कंपनी को एक्सपेंशन हुआ है इसी के कनेक्शन में जो कि 17.7 करोड़ का। और आ, उसके बाद कंपनी जून 30 2023 में ही Zydus Wellness प्रोडक्ट लिमिटेड जो कि है यहाँ पे अपना एक रैबेल पर जो है सो रैबेल मुंबई का जो है सो एक एसेट सेल किया था, जिसमें कंपनी को ये जो सेल हुआ था ना गाइस ये क्लासीफाई किया गया था एसेट्स हेल्ड फॉर सेल, जो कि प्रॉपर्टी से सेल किया गया था, प्रॉपर्टी इक्विपमेंट और प्लांट से सेल किया गया था प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में। और इसी कारण से इस बार जो है 3.5 करोड़ का ऐड किया गया और इसको जब कैलकुलेट किया गया उसके बाद गाइस 14.2 करोड़ का खर्च हुआ है। तो गाइस कंपनी रिजल्ट उतना अच्छा पेश नहीं कर पाई। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.